नमस्ते। आज मैं डॉक्टर अचल पांड्या, डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी जी और यहाँ के सब संयोजकों के मनपूर्वक प्रथम ही आभार व्यक्त करता हूँ कि मुझे आज ये आपके सामने बोलने का एक मौका दिया। जब हम heritage की बात करते हैं तो बड़ा गहन प्रश्न हमारे सामने रहता है कि ये heritage है क्या, क्योंकि विश्व में जो अन्य देश है उनमें से हमारा देश नहीं है। पाँच सात हज़ार वर्ष का कंटिन्यूटी ऑफ सिविलाइजेशन जिसको बोलते हैं, कि एक अखंड श्रृंखला यहाँ पे संस्कृति की है, ऐसा एकमात्र देश हमारा है। और इसलिए हमारे देश की संस्कृति को किसी ने कंपोजिट culture कहा, किसी ने मिक्स culture कहा, कुछ और भी कहते हैं। वो ये सब भूल गए कि भाई यहाँ पे culture एक ही है, मगर it is a multi dimensional culture. ये culture विश्व के और किसी भी देश में नहीं है और इसलिए वो समझ ही नहीं पाते कि भाई आपके लोग है कैसे। आप उत्तर में रहते हो, कुछ और वस्त्र पहनते हो, कुछ खाते भी अलग से हो, दिखते अलग से हो। दक्षिण के लोग हैं वो और कुछ दिखते हैं, खाते कुछ अलग तरीके का खाते, पूर्व के लोग हैं वो भी और कुछ खाते, कुछ लोग चावल ही खाते, कुछ रोटियां ही खाएंगे, कुछ दोनों खाएंगे। ये ऐसा कैसा आपका देश है और सब लोग आप इंडियंस कैसे हो? जब मेरी माताजी अमेरिका गई थी उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में, तो वहाँ पे एक बिहार की भी महिला थी जो हमारे पिताजी के डिपार्टमेंट में थे। तो वो मेरी माताजी को इतना अच्छा हिंदी तो आता नहीं था, मराठी थी तो महाराष्ट्र से, तो दोनों हमेशा मिलती थी तो अंग्रेज़ी में बात करती थी। तो वहाँ पे लोग पूछते थे भाई both of you are Indians, why don't you talk in Indian language? तो उनको पता नहीं कि there is no single Indian language, यहाँ पे हर प्रांत की हर भाषा अलग है। और इसलिए heritage के बारे में जब हम जाते हैं तो हमारे पास सबसे ज़्यादा विरासत किसके पास है विश्व में, तो हमारे पास है। आरोप हम पे होता है that you have not written your history properly, there is hardly anything known about Indian history. ये बोलना बड़ा आसान है, मगर अगर आपने हमारे यहाँ के भी जितने भी प्रमाण हैं, all the evidences if you collect together in India, they are more than all the evidences in the world. सिर्फ अठारह पुराणों की बात करूँ मैं तो तीन लाख पचानवे हज़ार श्लोक है। किसने संभाल के रखे ये श्लोक गए हज़ार पंद्रह सौ साल में? Who made the efforts to preserve this when print media was not there? इसके अलावा एक सौ आठ पुराण है वो अलग है, मैं सिर्फ पुराणों की बात कर रहा हूँ। ग्रंथों की अभी जो चल रहा डिजिटाइजेशन का काम सरकार ने किया है, अब तक ढाई लाख ग्रंथों का डिजिटाइजेशन हो चुका है, काम चल रहा है बारह सालों से। इतना भंडार तो केवल यानी जो लिखी गई किताब है उसका है, और बाकी के इसमें हम जब जाएंगे तो प्राचीन स्थान कितने हैं, हर गांव में जाओ उसकी एक कहानी है। ऐसी भी साइट्स मिलती है कि जहाँ पे आज बस्ती नहीं हुई, केवल सरस्वती नदी के किनारे की जो साइट्स एक्सकवेट हो रही है अभी, उनकी संख्या पंद्रह सौ है।
जिसमें से पाँच एक सौ साइट्स अभी पाकिस्तान में चली गई है। एक्सकेवेशन दस बारह साइट्स का हुआ है। पंद्रह सौ शहर एक ही नदी के किनारे पे मिले और जो नदी लुप्त है। पचपन साइट्स तो हमको हड़प्पा में यानी सिंधु अपने सिंधु नदी के किनारे पे मिली थी। और इसलिए इसमें मॉन्यूमेंट्स आते हैं, केवल मंदिर नहीं। तो क्या क्या उसमें आते हैं मॉन्यूमेंट्स, आप इसका हिसाब निकालो। फिर जो पुरातत्व में चीज़ें मिलती है, जो हमारे यहाँ प्रिजर्वेशन में हम दिखाते हैं, क्या क्या चीज़ें मिलती, कहाँ कहाँ की मिलती, किस समय की मिलती है। और जैसा अभी खंबात में दिखा गया कि जो उनको मिला समुद्र में seven thousand five hundred B C बोला तो लोग एकदम चौंक गए कि भाई ऐसा कैसा है, मगर पूना के डेक्कन कॉलेज वालों ने उनको प्रमाणित किया है। तो वो चल रहा है उनका काम है। और तब से लेकर के हमको जो अवशेष मिलते हैं, तो इसलिए वो भी एक भंडार हमारे पास पड़ा है। किताबों को तो मैंने कहा, हमारे यहाँ की जो परंपराएं हैं ये बड़ी अनोखी है, और इसलिए इन परंपराओं का कितना हम अध्ययन करेंगे, बहुत कम अध्ययन उस पर हुआ है। एक एक गांव में के एक एक मंदिर में गए हज़ार साल से अविरत पूजा चल रही है, किसने उसका रिकॉर्ड बनाया है क्या? एक सिर्फ छोटा उदाहरण देता हूँ। तिरुवन्नमलई करके गांव है हमारे यहाँ, जहाँ पे एक पहाड़ी के ऊपर वो ज्योति जलाते हैं त्रिपुरा त्रिपुरी पूर्णिमा के दिन। और इसलिए ऐसा माना जाता है कि वो जो लिंगोद्भव शिव की कथा हुई कि शिव जी की आंख बंद कर दी पार्वती जी ने, तो बड़ी ज्वाला निकली और वो ज्वाला नापने के लिए ब्रह्मा जी हंस का रूप लेके ऊपर चले गए, फिर विष्णु जी ने वराह का रूप लेके उसका खोज ज़मीन के अंदर की, मगर उसका वो अंत नहीं देख पाए। फिर शिव जी स्वयं प्रकट हुए। तो वो प्रसंग हमारे यहाँ हुआ ऐसा वो मानते हैं। और इसलिए इस पूर्णिमा के दिन वहाँ पे वो यात्रा करते हैं। वहाँ पे जो मंदिर है वो 25 एकड़ में एक ही मंदिर है। तो ऐसा ऐसे बहुत कम मंदिर है कि जिनका क्षेत्र 25 एकड़ का है और जिसमें अंदर एक ही सिंगल टेम्पल इन एरिया। और वहाँ पे इस दिन 15 से 30 लाख लोग एक दिन के लिए आते हैं। वो पूरे पर्वत की परिक्रमा करते हैं दिन भर नंगे पाँव, और शाम को उस गांव में किसी भी घर में बत्ती नहीं जलती। जब तक वो पर्वत के ऊपर उस ज्वाला की पूजा नहीं होगी तब तक किसी के भी घर में बत्ती नहीं जलती। आजकल टीवी जलती है क्योंकि वो लाइव टेलीकास्ट दिखाते हैं। जब वहाँ पे वो पूजा पूरी तो घर में केवल भगवान के सामने दिया जलाया जाता है, बिजली की बत्ती नहीं जलती। ये ऐसी परंपरा है क्या? कितने सालों से किसी को पता नहीं है। और वहाँ पे जो शिवलिंग है उसको अग्निलिंगम ही कहते हैं, उसकी पूजा भी अग्नि से ही होती है। तो ऐसे कुछ कुछ विलक्षण यहाँ पे है, यानी इसका एक अलग हिसाब है। और हमारे कलाओं की परंपरा वो तो लोक कलाओं की अलग है, विकसित कलाओं की अलग है, जिसको क्लासिकल आर्ट कहते हैं वो अलग है, और लोक कलाओं की तो यानी हिसाब नहीं। और कलाओं में केवल नृत्य संगीत नहीं, चित्रकला भी है, शिल्पकला भी है, धातु कला है, इतने विभिन्न उसके प्रकार है कि बहुत बड़ा heritage है। और इसके साथ फिर हमारा रिलीजियस लिटरेचर भी आता है, जैनों का हो, बुद्धों बौद्धों का हो, कुछ ब्राह्मणिकल उसमें है, और हमारे कुछ सोशल कस्टम्स है, हमारे त्यौहार है, इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे तो उसके ऊपर एक अलग से heritage का हमारा एक इतना, आप देखो दुनिया में कितने देशों में त्यौहार है जी। सचमुच जिसको त्यौहार कहते हैं ऐसा कौन मानता है?
तो दुख के दिन है उनके लिए। ईस्टर है वो कुछ सुख की, आनंद की वार्ता नहीं रहती है। केवल एक भगवान ईसा का जन्म आप को बोल सकते बाकी त्यौहार क्या है आपके पास? और हमारे देखो तो त्यौहार हर सप्ताह में कुछ ना कुछ त्यौहार है और मिलके सब लोग हम खाएंगे। परिस्थिति ऐसी थी कि त्यौहार क्यों मनाते थे? सारा समाज एकत्रित होकर रास्ते पे आएगा और एकत्रित आके नाचेगा, खेलेगा, भोजन करेगा। उल्टा हो गया, हमने त्यौहार घर में मनाना शुरू कर दिया और भगवानों को रास्ते पे ला के रख दिया। नहीं तो अपने अपने भगवान घर पे त्यौहार हम साथ में मनाते थे। It was a social festival, सब मिलके रहो, समाज एक है, दिखेगा कैसे, और वो सब थी। और इसी के साथ में हमारे यहाँ पे एक महा प्रचंड ऐसी ज्ञान की परंपरा रही जिसमें सारे विज्ञानों का भी अंतर्भाव होता है। हमारा विषय आज विशेष करके ब्रह्मांड शास्त्र से जुड़ा है, क्योंकि मंदिरों में अन्य कला, अन्य विज्ञानों से भी अधिक ब्रह्मांड शास्त्र का प्रयोग अधिक हुआ है। और सब में से इतना होकर भी हमारे यहाँ के अभिमान या अहंकार की भावना नहीं थी। हम सारे विश्व को बंधु मानते थे। शृण्वन्तु विश्वे अमृतस्य पुत्राः आय धामानि महतानि तस्तु। ऐसा बोलने वाले जो लोग थे कि अरे अमृत पुत्र सुनो, हमने उनको पगान्स, हीदन्स, काफिर ऐसा किसको नहीं कहा कि आप सब अमृत पुत्र है हमारे जैसे। हमने कहा क्या वेदाह मेतम पुरुषम महंतम आदित्य वर्ण तमसा परस्ता। जो हमने वो ज्ञान प्राप्त किया, ऐसा जो कैसा है कि वो आदित्य वर्ण है, सूरज, सूरज जैसा वो ज्ञान है, वो आप प्राप्त कीजिए, तमें भी विदित आप मृत्यु में, आप भी मृत्यु में से मुक्त हो सकेंगे। न अन्य पंथ विद्यते अनाय, इसके सिवा कोई और चारा नहीं। हमारा ये ज्ञान आप लोग, ये जो भावना हमारी कि विश्व में हमारा सब बंधु रहेगा, और इसलिए हम जितने भी ये पूरब के देशों में गए, कहीं पे भी हमने आक्रमण नहीं किया, हमारी संस्कृति को उन पर लाद नहीं दी, तो बड़े सहयोग से, बड़े प्यार से उन्होंने उसका स्वीकार किया, ऐसा दिखता है। और ये हमारे इसका सारा प्रयोजन रहा है। स्वर्गीय नानाजी देशमुख ने कहा था कि हमारा जो देश है, हम देखते भी नदियाँ कितनी हैं, यानी पॉलिटिकल और क्या ज्योग्राफिकल और ये सब दिखाते हैं। अरे देश की का नक्शा हम कितने तरीके से देख सकते हैं। उन्होंने उस दिन 26 दिखाए थे। क्या क्या आते हैं उसमें, तो नदियाँ वो तो ज्योग्राफिकल तो आएगा। कितने यहाँ पे वंश निर्माण हुए, कब से हुए, कैसे फैले। महाराष्ट्र की सातवाहन सत्ता साढ़े चार सौ वर्ष एक ही परिवार शासन कर रहा था, बड़ा आश्चर्य है। और इसलिए गुप्त वंश रहे, फिर वाकाटक वंश आए। दक्षिण में तो आप जाओगे तो देख के हैरान हो जाओगे कि क्या क्या वहाँ पे उन्होंने किया है। दुर्भाग्य से दक्षिण का इतिहास उत्तर में बहुत कम ज्ञात है, क्योंकि सारा तमिल में लिखा है। और एक एक ऐसे विलक्षण महाराजा वहाँ पे आके गए, उन्होंने जो कुछ सोशल रिफॉर्म्स वहाँ पे किए वो देखने लायक है। फिर कहाँ कहाँ पे हमने युद्ध क्षेत्र में लड़े, हम हारे हुए लोग, ऐसा हमको बताया जाता है। ये कोई नहीं कहता कि भाई आप ढाई हज़ार साल से सतत युद्धरत है, कोई देश जैसा विश्व का नहीं है। आज भी हमारे सेना वहाँ पे सीमा पे लड़ते रहती है, और हम ढाई हज़ार वर्ष से हम युद्धरत है, तो हमने कितनी लड़ाइयाँ खेली, कितनी लड़ाई में जीते, कभी पराजय हुआ। आज फिर भी हम खड़े हैं ना।
आज फिर भी विश्व में हम उसी संस्कृति को लेकर खड़े हैं, इसका मतलब हम पराजित तो है नहीं। कितने यहाँ पे फिलोसोफर्स हुए, साइंटिस्ट हुए, सेंट्स हुए, पोएट्स हुए, राइटर्स हुए, यानी ड्रामेटिस्ट भी आते हैं उसमें। और मॉन्यूमेंट्स का अगर हिसाब निकालेंगे तो प्रत्यक्ष रूप से monument, cities, forts, ports, temples, यानी आप गिनती कर नहीं सकते। और इसलिए हमारा जो आज का विषय है कि जो हमारे मॉन्यूमेंट से विशेष करके जो मंदिर हमारे यहाँ के प्राचीन मंदिर है, जब हम प्राचीन मंदिर कहते हैं तो लगभग तेरहवीं चौदहवीं सदी के पहले बनाए गए मंदिरों की हम बात कर रहे हैं, जिनको प्राचीन मंदिर कहा जाता। और उनमें अगर हम जाकर देखें कि भाई, क्योंकि प्रिजर्वेशन के लिए सबसे बड़ा वो हमको दिखता है, किताबें तो खैर लाइब्रेरी में रहती है, मगर सामने जो मॉन्यूमेंट दिखता है जिसका कंजर्वेशन करने की काफ़ी आवश्यकता है, और वो कंजर्वेशन केवल वास्तु को वहाँ पे रखने से नहीं होगा। तो उस वास्तु के साथ, उस वहाँ की वस्तुओं के साथ मेरा कुछ रिश्ता है, ऐसा जब तक मुझे नहीं लगता। हमारा सबका वो मिलकर है। हम जैसा कह सकते कि ये वास्तु हमारे पुरखों ने बनाई। आप इजिप्ट चले जाओ, मिस्र चले गए तो वहाँ पे पिरामिड दिखाना कोई गाइड आ जाएगा, मगर वो जो गाइड दिखा रहा उसके कोई दादा परदादा ने वो नहीं बनाया है। आप रोम में चले जाओ तो जो एरिस्टोटल और सोक्रेटिस वगैरह थे उनका कोई पोता पिता अभी जिंदा नहीं है, वो सब मारे गए बीच में, वो हुणों के आक्रमण में वो सब खत्म हो गए। और आज जो यूरोपियन समाज है वो सारा हुणों का समाज है, वो गए, वो जो ग्रीक लोग थे उनका कोई नहीं। आज हमको अगर कोई गोत्र पूछता है तो साढ़े चार हज़ार वर्ष के हमारे परिवार की परंपरा वो पूछता है। साढ़े चार हज़ार वर्ष की एक परंपरा जिसके हर घर व्यक्ति के घर में कैसा समृद्ध समाज होगा ये। और इसलिए इन मंदिरों के बारे में जैसा हमारा नाता अपने नाम से, अपने परिवार के नाम से जैसा रहता है, वैसा ही इस देश के और इस देश की वास्तुओं के साथ रहना चाहिए। आता संबंध जब ये भगवानों की हम बात करते हैं तो मेरे अध्ययन में ऐसा आया है कि जिसको देव कहा गया है उसका शब्द गॉड ऐसा नहीं होता है। Dev is not a term to describe a thing called God. वो गॉड करके क्या बोलते हैं अंग्रेजी में वो भला उनको पता है। हमारे यहाँ पे देव, ईश्वर और परमेश्वर ऐसे तीन स्तर उन्होंने किए थे। और इसलिए देव ये प्राथमिकता जो ब्रह्मांड की जो सारी शक्तियाँ हमको दिखती है या जो गुणधर्म दिखते हैं, the properties of the universe visible from earth is termed as dev. वो प्रॉपर्टी का जो सूक्ष्म रूप है उसको ईश्वर कहते हैं, और जो उसका कॉस्मिक फॉर्म है उसको परमेश्वर कहा गया है। और इसलिए जो ईश्वर की कल्पना भगवान की हमको बताई जाती है, क्योंकि हमने मूर्तियाँ देखी और भगवान की कहानियाँ बनाई और इसलिए हम उसमें उलझ गए। मगर जो भगवान की कल्पना हमको पाँचवें दसवें साल तक बताई जाती है, क्या वही कल्पना लेकर हम साठ साल की उम्र में चले जाएंगे क्या कि भगवान देख रहे तुझे, तू ठीक से खाना खा ले नहीं तो तुझे सजा करेगा, या पचास साल के व्यक्ति को आप बताएंगे क्या? तो जैसे हमारा विकास होता है वैसे वो कल्पना का विकास होना चाहिए। वह प्रक्रिया हमारी बंद हो गई क्योंकि हमने इन मूर्तियों को देखना बंद कर दिया। और इसलिए हमारी जो प्राचीन मूर्तियाँ दिखती, पहले तो भगवान की मूर्तियाँ कैसी होंगी पहली दूसरी ईसा पूर्व सदी में, वो हमको ज्ञात नहीं है। मगर जो हमको अर्लीस्ट मिली है, एक नरसिंह की ये मूर्ति है, और जो एक अप्रतिम शिल्प हमें मिला है, ये आता है देवगढ़ का, भगवान श्री विष्णु का। और यह देख के लगता है भाई आपके भगवान लेटे हुए सोए हुए, इतना हम समझ जाते हैं। यह एक मूर्ति में उन्होंने क्या क्या उसमें करके रखा है, यह समझने के लिए आज समय मेरे पास नहीं है, नहीं तो इसी में मेरे पच्चीस मिनट जाते हैं। एक काल कल्पना जो हमने की है, concept of time as understood by normal man, और इसलिए काल में से ही तो ये अवकाश निर्माण हुआ ना। At a particular moment of time the big bang occurred. तो बिग बैंग हुआ, वो एक पहले क्षण आया और उसमें से ये निर्मित हुई, ऐसा जो दिखता है। तो इसलिए उनके नाभि से जो ब्रह्मा जी निकलते हैं, यहाँ पे नाभि से नहीं है, पीछे से निकले, तो निकली हुई सृष्टि ब्रह्मा जी है। ये काल के उधर से निकला है, वो काल के उधर में चला जाता है। और इसलिए काल की कल्पना उन्होंने ऐसी की कि काल स्थिर है, हम हिलते काल में, क्योंकि एक दिन ब्रह्मांड निर्माण हुआ, एक दिन नष्ट हो जाएगा, ये फिक्स्ड है, दिस इज फिक्स्ड. इस बीच में हम जाते हैं, इसलिए वो जो शेष सर्प दिख रहा है आपको पीछे उनके, तो वो शेष सर्प में काल की कल्पना है। उसका जो मुख है परमानेंट पास्ट टेंस है हमारा कि ब्रह्मांड निर्माण हो, उसकी जो पूंछ है, उसका जो सिरा है वो हमारा परमानेंट फ्यूचर टेंस है कि एक दिन ही नष्ट होगा, और बीच में वो पड़े हैं। अब ये विष्णु जी की दूसरी कल्पना ऐसी की गई कि ये सूर्य का रूप है, और इसलिए सूर्य के मंत्र और विष्णु जी के मंत्र समान होते हैं। तो उन्होंने अब ये देखो, एक तो ब्रह्मांड की कल्पना कर रहे साइंस की ओर पर, मगर जब कलाकार के हाथ में ये काम देते भाई तुम इसको एग्जीक्यूट करो, तो कलाकार भी अपनी कुछ कल्पना लगाता है। कलाकार थोड़ी साइंटिस्ट होता है, और साइंटिस्ट और कलाकार को मिल के काम करना है, फिलोसोफर भी उनके साथ रहेगा। यह सब सोच के काम करना ये किसी विश्व की कला में हुआ नहीं है। इसलिए हमारी ये कला बहुत अलग अनोखी है कि एक ही शिल्प में आपको कला भी दिखेंगी, फिलोसॉफी भी दिखेंगी, उसमें साइंस भी दिखेगा, और वो कलाकार की प्रतिभा भी दिखेंगी। उसने ऐसा दिखाया कि भाई वो अगर वो सूरज है तो मानो पृथ्वी उसके रात को पाँव दबाती है, दिन भर वो इतना काम करता है तो रात को उसके पाँव दबाती होंगी, क्योंकि पृथ्वी को हमने विष्णु पत्नी यानी सूरज की पत्नी कहा है। अब ये काम भी उसको जब करने दिया तो हम हाँ ठीक है भाई दिया ऐसा देख के जाते हैं। अब ज़रा गौर से अगर देखेंगे तो वो उसका एक एक पाँव का जो उसकी उंगली है, वो जो दुखने उंगली ऐसे टेढ़ी करके आप उसको मोड़ पेंगे तो ज़रा अच्छा लगता है। और उसके पाँव की जो नसें दुख रही है तो मानो जैसी सतार की तार छेड़ते हो किसी सितार के, उस नाजुकता से वो कर रही है। मैं हमेशा कहता हूँ भाई ऐसा अगर किसी ने कर दिया तो किसी भी व्यक्ति को नींद तो आने वाली है। हाँ, हमारे देश का वैभव कहाँ गया? एक ज़माने में अपने पतिदेव के पाँव ऐसी तरह से मलने वाली पत्नियाँ थी। आज है किसी की हिम्मत मेरे पाँव दबा दे बोलने की? बात ही छोड़ो, होने वाला है नहीं नहीं। और इसलिए यह जो हमारी जो एक ये रहता है कि भाई आपके भगवान सोते कैसे? आप जाकर देखोगे तो दक्षिण भारत में सारे विष्णु जो ऐसे रहते हैं उनकी आंखें खुली होती है, वो सोते नहीं है, और वो उत्तर दक्षिण होते हैं। आप कंपास रख के देखो, गर्भगृह में रहते हैं। ये विष्णु भगवान की कल्पना ऐसी कि वो नारायण है, जब सृष्टि नहीं थी तब वो जागते हैं, और जब सृष्टि का आविष्कार हो जाता तो वो सोते हैं, और फिर ब्रह्मा जी यानी काल और शिव जी यानी अवकाश वो अपना काम करते हैं। जिस दिन सृष्टि नष्ट हो जाएंगी फिर से वो जाग जाएंगे, और इसलिए जब तक वो सोए तब तक हमारी सृष्टि चल रही है। और इसलिए वो ये ऐसे शिल्प जो वहाँ आपको दिखेंगे, आप कंपास लेके जाओ, वो हमेशा पूरब पश्चिम ही होंगे, एक डिग्री भी इधर उधर नहीं। हमने कई जगह पे जाके शिल्प देखे हैं, वहाँ पे दिखता है एक डिग्री भी इधर उधर नहीं, बराबर वो ऐसे दिखाई जाते हैं। और इसलिए जो विष्णु की एक कल्पना उसमें उन्होंने की है। अभी ये जो शिल्प है एक सुंदर स्त्री का है, अगर हमने बोल दिया ये गंगा है तो हमारी देखने की भावना बदल जाती है, क्योंकि हमको अभी एक नदी को दिखाना है एक शिल्प के रूप में। अब नदी तो स्त्रीलिंगी शब्द है और इसलिए उसको स्त्री के रूप में दिखाया जाएगा। अब इस स्त्री कैसे दिखाई जाए इस पर भी बड़ी चर्चा हुई 2000 साल पहले, और उस पर से उन्होंने कुछ, और जिनकी चर्चा हुई वो कोई कलाकार नहीं थे, वो सारे फिलोसोफर थे। भाई इस व्यक्ति को सुंदर कहेंगे क्या नहीं, व्यक्ति को नहीं शिल्प को। क्या होता है, मैं सुंदरता की व्याख्या यहाँ कह देता हूँ, लोग इधर उधर देखने लगते हैं। वो सारी ये व्याख्या है वो शिल्पकला के लिए कि कैसी हो, अगर स्त्री सुंदर हो तो वो जो जैसा कालिदास जी के श्लोक में आता है, तन्वी श्यामा शिखरी रचना पक्व बिंबा धरोष्टी, ऐसे ऐसे उसके गुण होने चाहिए, ऐसा ऐसा होना चाहिए, फुल फिगर उसकी अच्छी होनी चाहिए, प्रोपोर्शनेट होनी चाहिए, और वो सारा वर्णन आप देखेंगे तो इसमें आपको दिखेगा। कहीं पे भी अपने मंदिरों के शिल्पों में स्त्री शिल्प की कॉलर बोन आपको नहीं दिखने वाला, उसकी फसलियाँ नहीं दिखने वाली, you will never see. और होता ऐसा है कि आजकल वो क्या आप कहते हैं ना, वो जीरो फिगर ऐसा कुछ निकला है, फसलियाँ दिखाते घूमती और उनको कहते हैं विश्व सुंदरी। अरे कहाँ की सुंदरी है हमारी, ये तो गंगा वहाँ पे फेल हो जाएगी बेचारी, क्या करेगी। और देखो आप खड़ी कैसी है, तो पाँव, शरीर और सर एक सीधे रेशा में नहीं है, इसको त्रिभंग कहते हैं। और ऐसा होने के कारण उसके जो काउंटर्स है, बाह्य रेखा है, वो और अच्छी तरह से उभर कर आती है। आप आज भी देखो किसी भी इसमें जब स्त्री का अगर फोटो है तो उसके पाँव उसने झुकाए होंगे या कहीं ऐसा हाथ कहीं रखा होगा कि जिससे उसका वो त्रिभंग स्वाभाविक से हो जाता है। और इतना होकर भी नहीं, आज बहनें कुछ है तो इसलिए और मैं थोड़ा बता दूं, इसको कहते हैं किरीट, ऊपर जो उन्हें गहने पहने हैं। ये जो आगे दिख रहा है इसको कहते हैं चूड़ामणि। ये कान में पड़े ये ताटक चक्र, ये पत्थर का होता है और यहाँ पे इसको एक ग्रूव होती है, उसमें से सोने का धागा डाला जाता है और वो कान में पहना जाता था। आज कोई ये पहन नहीं पाएगा। गले में जो गले को लग के गई उसको कहते हैं कंठी। ये थोड़ा जो नीचे उतरा है इसको कहते हैं हार। और जो कम ये नीचे तक आई, इसको कहते हैं माला, इसको कहते हैं केयूर, ये है कंकण। पांचों उंगली में अंगूठियाँ हैं। अंगूठे में अंगूठी डालने की कल्पना आज की नहीं है, वो हमारे प्राचीन शिल्पों में दिखती है। कमर में जो मेखला है और पाँव में नुपुर है। इतने सारे अलंकरण होने के बाद भी उसने बहुत ज़्यादा पहना है, ऐसा लगता नहीं है। ये एलोरा का है, आप जाइए एलोरा में, एक एक शिल्प आप देखिए, आपको किसी भी दो स्त्री शिल्पों के केश रचना, केशभूषा, वेशभूषा, अलंकार समान नहीं दिखेंगे। एक ही मॉडल दो बार इस्तेमाल किया ये भी नहीं दिखेगा। हर शिल्प अलग है। यानी इतने प्रकार के अलंकार करने वाले सुनार इस देश में थे और वो खरीदने वाले हमारी बहनें भी उस समय थी। सोने का बड़ा प्यार है हमें इस देश में आज तक है। क्या करते उसका भगवान जाने, मगर हमने कभी लिया नहीं, इसलिए बहुत हमारे पे आलोचना हुई है, मगर क्या उपयोग है। नहीं, कभी कठिन समय आएगा तो मेरे काम आएगा। कठिन समय आता तो सोने को नहीं आप हाथ लगाने देंगे, बाकी सब करेंगे, फिर रखा क्यों है वो कठिन समय के लिए? नहीं तो यानी वो कभी भी काम नहीं आता, डेड एसेट उसका ये है। मगर है वैसा भी क्या करेंगे। और इतना होकर भी अभी ये जो मेखला दिख रही है, ये मेखला के 108 प्रकार हमको अभी तक ग्रंथों में मिले हैं। कितने प्रकार की मेखला है, कितने प्रकार का सब है, इतना सारा होकर भी उसके मुख पर की प्रसन्नता देखो। अरे जिसके पास इतना गहना है उसको तो शांति नहीं होनी चाहिए। आज हम देखते हैं जिसके पास संपत्ति है वो ठीक से सोता नहीं, नींद की गोलियां लेनी पड़ती है। यानी संपत्ति है और संतोष है, इसका नाम भारतीय संस्कृति है। यह हमारी विशेषता है कि भाई हमने उतना ही लिया जितना हमको चाहिए, क्या करने का इतना ज़्यादा कमा करके। और उसमें एक बात रह गई, यह नदी है, यह दिखाना है तो उसका कुछ पानी से भी संपर्क चाहिए। और इसलिए देखो आप कि वो मानो उसका वाहन जो मकर है वो चलने लगा तो उसका बैलेंस गया, इसलिए झट से उसने उसके वो यक्ष के सर पे हाथ रख दिया। उसके कारण क्या हो गया तो उसका बायां पैर आगे आ गया। अभी वस्त्र इतना पतला है और वो गीला भी है, तो देखो उसके घुटने की आप ये जैसे उसका घुटना दिख रहा है। अगर वस्त्र सूखा होता तो वो सीधा निकल जाता। झट से पतला वस्त्र है तो उसने पकड़ लिया उसके शरीर को। यह भी दिखाने वो कलाकार भूला नहीं। इसको कहते कलाकार की प्रतिभा। ऐसी एक एक शिल्प में हमको ये देखते जाना पड़ता है। अभी हमार हम जिसको शिव कहते हैं वो हमारी अवकाश की कल्पना है, कंसेप्ट ऑफ स्पेस। आप जो छात्र इसमें से विज्ञान के होंगे उनको इसमें से थोड़ा समझ में आएगा, बाकी बहुत कठिन है क्योंकि ब्रह्मांड में जो अवकाश है, हमारी जो दो गैलेक्सियाँ जो एक दूसरे से सबसे दूर गई है वो हमारे ब्रह्मांड का आज आकारमान है और वो दूर जा रही है अपनी, यानी प्रकाश के वेग से जा रही है। कहते हैं कि कुछ बीस अरब प्रकाश वर्ष उनका फासला है और वो बढ़ रहा है। सवाल ये आता है वो बढ़ किस में रहा है? आगे जगह खाली है इसलिए तो वो जा रहे हैं ना, नहीं तो वो जाते कहाँ हैं। और इसलिए व्याप्त ब्रह्मांड और अव्याप्त ब्रह्मांड जो जो हमने कल्पना की है, तो ये व्याप्त ब्रह्मांड का जो रूप है वो शिव है और वो दिखाया जाता है इस रूप से।
हमको पता है कि भाई नटराज बोले तो वो कलाकारों का गुरु है, वो मंचन करने जब आते हैं तो सामने उसको बिठा करके वो मंचन करवा लेते हैं और उसकी पूजा करके मंचन शुरू होता है। उत्पत्ति स्थिति लय की देवता, यहाँ पे उत्पत्ति का डमरू है, महानाद निर्माण हुआ, बाद में अग्नि आया और वो अग्नि से उसने निर्मित की। कुछ मुझे निर्माण करना है तो कुछ तोड़ना पड़ता है, और इसलिए उन्होंने उसका हाथ उठाया हुआ है कि भाई जो अच्छा इष्ट है उसको मैं रक्षण करता हूँ, जो अनिष्ट है उसका मैं लय करता हूँ, और ऐसा वो काम निरंतर करता है। अब कलाकार ने इसमें क्या करके दिखाया, हमारे नृत्य को संगीत लगता है, इसलिए दो वाद्य बजाने वाली महिलाएं दिख रही। हमारे संगीत को ताल है, इसलिए यहाँ पे ये ढोलक और तबला बजा रहा है। तबला प्राचीन शिल्पों में मिलता है। ये आ, अपना कौन खुसरो, अमीर खुसरो ने तबला लाया नहीं इस देश में, उसके सारे पूर्वज पैदा होने के पहले से तबला था। अब ये तबले को एक ताल होता है, एक सम होती है, एक काल होता है, और इसे आप देखेंगे यहाँ पे एक झुककर महिला बैठी, उसके हाथ में झांझ है। जब ये सम पे आएगा तब ये झांझ बजाएगी, और इसलिए झांझ का जो फ्रीक्वेंसी है वो उस परफॉर्मेंस की फ्रीक्वेंसी मध्यलय है, मंद्रलय, द्रुतलय कैसा है। अभी ये कलाकार ने सोचा भाई ये ऐसा नृत्य करते करते तो कितने अरबों शतक बीत गए, काम चल रहा है, तो फिर दिखाएंगे कैसा कि ये कंटिन्यूटी है और ये डांस को गति है। आप देखेंगे कि उसके बालों की लट खुल गई और एक लट खुल के यहाँ पे आ गई, कि उसका जो चूड़ा ये मुकुट था, जटा मुकुट, वो खुल गया। जो नृत्य का इसमें अधिकारी व्यक्ति है, जब इसके सामने खड़ा हो जाएगा तो उसको पता चलेगा भाई कितने समय नृत्य करने के बाद ये लट खुल जाती है। और इसलिए ये सारी चीज़ें एक इसमें आए। यानी जब मैं एलोरा लोगों को लेके जाता हूँ, ये एक शिल्प दिखाने में मुझे चालीस मिनट लगते हैं, इतना सारा उसके पीछे है। आज समय कम है मगर हम ध्यान में आएगा। अब इसमें विज्ञान है, आप कहते हैं उदयन जी इसलिए विज्ञान है क्या? जब तक हमको बाहर वाले लोग नहीं कहते कि भाई ये भारतीय लोग महान हैं, तब तक हम अपने आप को महान नहीं कहेंगे। और इसलिए हम गए स्विट्ज़रलैंड। स्विट्ज़रलैंड में जिनेवा नाम का शहर है, वहाँ पे ज़मीन के सौ मीटर अंदर यह प्रयोगशाला है जिसका जो पेरीमीटर है यानी सरकमफ्रेंस है वो तीस किलोमीटर का है, ये पूरा गोल है। और उसमें वो ब्रह्मांड निर्माण कैसे हुआ इसकी खोज कर रहे। उनका जो प्रमुख था उनको पूछा गया भैया आप जो कर रहे हो उसका कुछ बाहर बोध चिन्ह लगाओ ना, आप हमारे समझ में नहीं आता वो क्या कर रहे हैं। वो देवकण की खोज यही लगी। उन्होंने वर्ल्ड वो ग्लोबल कंपटीशन फ्लोट किया, मगर उनको कोई मिला नहीं सिंबल, कोई लोगो मिला नहीं। फिर 2004 में उनके गेट में ये लोगो बैठाया गया है। कितने भारतीयों को मालूम है? और उसके नीचे फिर कापरा का वाक्य है कि वो कहता है प्रमुख, ये नृत्य जिसके समझ में आया वो कृपया इस लेबोरेटरी के अंदर आए, हम क्या प्रयोग कर रहे हैं वो उसको समझेगा, अगर उसको यह नृत्य पता होगा तो।
इसमें सारे ब्रह्मांड की रचना है एक नृत्य में। आज समय नहीं है मुझे बोलने के लिए, नहीं तो बहुत ही इसकी जितना असाधारण काम कहीं हुआ ही नहीं है। यानी इसके बारे में दो ही वाक्य में बोलता हूँ। रोदा करके जो फ्रेंच कलाकार था, R O D I N उसका स्पेलिंग करते हैं, उसने कहा कि भैया मैंने जब ये शिल्प देखा तो मुझे लगा कि छन्ने हथौड़ी मैं छोड़ दूँ, इसके आगे मैं मेरी कला ना दिखाऊं। और जो आनंद कुमार स्वामी करके थे, उन्होंने इसके बारे में ऐसा कहा, while the artist of the world were trying to understand and imitate nature, विश्व के जो कलाकार थे वो जो प्रकृति में दिखता उसकी वो उसका अनुकरण करेंगे ना कला में। While the artists of the world were trying to understand and imitate nature, the ancient Hindu artists were trying to understand nature's nature. अभी मंदिर क्यों बनाए गए? पहला सवाल कि इस देश में मंदिर बनाए क्यों गए और मंदिर कितने सालों से? हजारों साल से हमारे देश में मंदिर है, हम सहज बोल जाते हैं। हजारों साल से हम हैं, मंदिर नहीं है। मंदिर यानी टेम्पल जिसको कहते हैं, यह मूल कल्पना हिंदुओं की है ही नहीं, इसलिए it is a foreign concept. और इसलिए हम देखेंगे कि विश्व के में मंदिर कहाँ बने, हम जाते हैं इजिप्ट में, मिस्र में, ईसा पूर्व 1400, अरे इतना भयंकर मंदिर है ये तो, यानी ये इसका केवल प्रवेश द्वार ही है, इसके अंदर कुछ 50 एकड़ का एरिया पूरा के पूरा एक ही मंदिर है वो। यह है ग्रीक मंदिर है जो आज इटली में है। आप देखो कि बड़ी की बड़ी वास्तु है, स्वरूप उसका देखते जाइए। ये रोम के अंदर रहने वाला पैंथियन है, ये तो गांव के बीचों बीच है अभी। इन सारे मंदिरों के अंदर उनके भगवान की जो उन, उनके भगवान थे उस समय, ये ईसा पूर्व का है, तो वो जो भगवान थे उनकी मूर्तियाँ थी, यानी एक बड़ी वास्तु जिसके अंदर एक भगवान की मूर्ति और उसकी अर्चना करने सब समाज एकत्रित हो। और इसलिए देखेंगे कि इसके आकारमान देखो, अभी ये एक रोमन टेम्पल है, ये लेबनान में आज क्या आकारमान है, इस आकारमान का मंदिर तो हमने कभी बनाया भी नहीं। और देखेंगे तो अधिकाधिक लोग अंदर आने चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ जो लोग आ रहे हैं वो किसी एक पंथ के लोग हैं, वो धर्म के नहीं है। They are of particular faith, cult है उनका, तो पंथ के लोग हैं। आज वो पूजा में मुझे नहीं दिखा नहीं तो भैया भाग गया क्या, या उसको कोई लेके गया क्या उसके पंथ में? ये डर जिनके मन में रहता है वो हमेशा आके एकत्रित समूह से आके पूजा करते हैं। हिंदू समाज ने ऐसा कभी नहीं किया, उनको डर ही नहीं था। एक बार आप पैदा हो गए तो जा ही नहीं सकते कहीं, ऐसा वो मान के चलते थे। गलत भावना थी, मगर ये उस समय था कि जाएगा कहाँ, एक बार हिंदू बन के आए तो जाएगा कहाँ। और जो कोई बाहर जब पैदा हुआ है वो हिंदू हो ही नहीं सकता, आपको पैदा ही होना पड़ता। ये बड़ी कठिनाई थी हमारे यहाँ पे, यानी उससे सोशल कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, मगर ये इसलिए हमने मंदिर नहीं बनाए। देखो ना क्या है, ये मंदिर का प्रवेश द्वार इतना भारी हुआ तो मंदिर क्या होगा। आज मंदिर गिर गया है, मगर अंदर क्या हुआ होगा हम कल्पना नहीं कर सकते। इन मंदिरों के अंदर नृत्य गायन सब कार्यक्रम चलते थे उस समय, उसके वर्णन हमको मिले हैं। फिर हमारे मंदिर कब शुरू हुए, तो एक हमको स्तंभ मिला है ईसा पूर्व दूसरी सदी का, जिसके ऊपर लिखा है कि यह विष्णु मंदिर के सामने है। स्तंभ शेष है, मंदिर गायब है।
और वो मंदिर का कुछ अवशेष भी नहीं मिले। तो कुछ एक मंदिरों का शायद वो मिट्टी के मंदिर बने होंगे, यानी वो तो पत्थर के ना रहे होंगे, ऐसा एक अनुमान है। पर जो मंदिर हमको मिले, जो अर्ली टेम्पल्स में ये रामटेक का मंदिर है, जो नरसिंह की मूर्ति हमने जो देखी ना अभी, वो इसी मंदिर में स्थित है। या हम मंदिर में नचना गए, आप देखेंगे तो छोटा एक चौखट जैसा है, ना शिखर बना है ना सामने का मंडप है। अर्ली टेम्पल्स है, ये बिल्कुल प्रायोगिक स्तर पे चल रहा, क्योंकि मूर्तियों का निर्माण हो चुका था। ये मूर्तियाँ कहाँ रखी जाए इसके ऊपर जो चर्चा चल रही थी, उसने जगह ढूंढ रही थी। इसमें क्या वो जब विष्णु का शिल्प देखा, वो इसी में का है। आप देखेंगे कि वो शेषशाही विष्णु की मूर्ति बड़ी विकसित है, sculpturally it is so advance, मगर temple is in absolute primitive state, यानी यहाँ पत्थर का बनाया, ये ईंट से ऊपर का बना दिया है, यानी वो स्ट्रक्चर में भी सब मटेरियल यूनिफॉर्म नहीं है। यहाँ अब इसमें एडवांसमेंट ऐसी है कि ये अभी छत सामने निकल आया, उसको दो स्तंभ उन्होंने लगा दिए, अंदर की मूर्ति नहीं है, बाहर भी कोई शिल्प इसके नहीं है। और इसलिए फिर ये मंदिरों का निर्माण हुआ कैसे और स्टोन बिल्ट टेम्पल्स जो आए, अभी हमने किन किन प्रकार के मंदिर बना बनाए और क्यों, इसका अगर अध्ययन करेंगे तो ये बृहत संहिता करके ग्रंथ वराहमिहिर जी ने लिखा। तब तक हमारा ये विज्ञान काफ़ी विकसित हो चुका था। ईसा की पहली सदी से लेकर के जो विज्ञान हमारा निर्माण हुआ या ब्रह्मांड शास्त्र, उसमें जो लेखक आए उन्होंने अपने नाम ग्रंथों को दिए। अठारह हमको सिद्धांत ग्रंथ मिले हैं, नाम मिले हैं, उसमें से एक ही सूर्य सिद्धांत मिला है। सूर्य ये सूर्य नहीं है, वो सूर्य उस व्यक्ति का नाम है। पराशर सिद्धांत, वशिष्ठ सिद्धांत, एक यवन सिद्धांत भी जिसमें है। मगर उसके बाद आर्यभट्ट जी थे पहले थे जिन्होंने अपना नाम ग्रंथ को दिया, अपने माँ बाप को नहीं लिखा। वहाँ से फिर वो परंपरा शुरू हो गई। फिर आर्यभट्ट आए, वराहमिहिर आए, ब्रह्मगुप्त आए, लाल लल्लदेव आए, लाटदेव आए, बहुत सारे निकले। मगर वराहमिहिर ने क्या कर किया कि उनके इसमें का एक जो चैप्टर था वो पूरा के पूरा चैप्टर उन्होंने आर्किटेक्चर के लिए समर्पित कर दिया। और उन्होंने ऐसा कहा कि आप ऐसा मंदिर बनाइए जो ब्रह्मांड की प्रतिकृति हो। और इसलिए ब्रह्मांड की प्रतिकृति बनाने की जो एक होड़ शुरू हो गई, उसमें से हमारे यहाँ मंदिर निर्माण हुए, क्योंकि मंदिरों में हम ब्रह्मांड शास्त्र का समावेश कर सकते हैं। और आप देखेंगे कि आठवीं सदी के बाद हमारे मंदिरों की ऊंचाई बढ़ने लगी। तब तक सब छोटे छोटे मंदिर हमको मिलते थे। ये कहा उन्नीस, ये एट सेंचुरी लिखा है, मगर सात सौ तेईस, सेवन ट्वेंटी थ्री एडी में ये मंदिर बना, तब ये भारत का सबसे ऊंचा मंदिर था। इससे बड़ा और ऊंचा मंदिर तब नहीं था। हम खजुराहो में पहुँचते तो तब तक नौवीं दसवीं सदी आ जाती है। और यहाँ पे ये जो लक्ष्मण मंदिर है, इसके अंदर एक शिलालेख है, उसमें लिखा भी है उन्होंने, यह मंदिर इतना ऊंचा है कि इसको सूरज लांग कर नहीं जा सकता।
आपको ज्ञात है कि ये कर्कवृत्त के यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर उत्तर की ओर मंदिर है, इसलिए इसकी उत्तर दीवार के ऊपर कभी भी सूरज नहीं जाने वाला। और इसलिए उसने लिख के रखा है कि भाई सूरज इसको लांघ के नहीं जाएगा। मगर तब ये भारत का सबसे ऊंचा मंदिर था। और ये जब मंदिर ग्यारहवीं सदी में बना खजुराहो का, तो ये Kandariya Mahadev, it was the largest temple. मगर यहाँ पे वो यात्रा रुकी नहीं। ये राजा राजराज चोल ने जो काम करके दिखाया, 220 फीट का मंदिर है ये, इतना बड़ा है, इसके ऊपर दो गर्भगृह है, यहाँ पे भी आप ऊपर जा सकते हो, बाद में देखेंगे। और इससे भी ऊंचा मंदिर बनाया था वो ये कोणार्क में, और हो ऐसे गया कि इसका गर्भगृह टूट गया। अगर वो मंदिर कैसा रहा होगा इसकी हम आज कल्पना करें तो संभवतः वो इस तरह से दिखा होगा। और यह जो पत्थर, इसको अमलक कहते हैं, अनेक पत्थरों का मिलके होता है, मगर इस पत्थर का वजन उस मंदिर पे, क्योंकि जगन्नाथपुरी का हमको मिल चुका है, इसका वजन 100 मीट्रिक टन है। यानी आप कल्पना कर सकते हैं कि यह शास्त्र कितना विकसित होगा कि 100 मीट्रिक टन का वजन इतने ऊपर चढ़ाने का, क्रेन्स नहीं थे तो बड़ा विकसित शास्त्र वो था। मगर ऐसे मंदिरों की एक परंपरा हमारे यहाँ पे चल गई, मगर यहाँ पे वो रुका नहीं काम। किसी ने सोचा भाई हम क्यों ना सारा पहाड़ तो तराश कर एक पत्थर में से मंदिर बनाए। जब पहला प्रयोग हमारा हुआ ये महाबलीपुरम में हुआ, जिसको रथ कहते हैं, और वो पूरा हो नहीं पाया क्योंकि ये ग्रेनाइट पत्थर है, बहुत सख्त होता है, तोड़ने के लिए बड़ा कष्ट होता है। फिर हिमाचल प्रदेश में वैसा प्रयोग हुआ, कांगड़ा वैली में हम जानते हैं कि रॉक कट टेम्पल्स है, मगर सबसे सफल प्रयोग जो हुआ विश्व का वो ये एलोरा का कैलाश मंदिर है, क्योंकि ये काम लगभग सवा सौ डेढ़ सौ वर्ष तक चला और इसको चारों ओर से उन्होंने खोला कि ये पहाड़ था, पहाड़ में से मंदिर की कलाकृति उन्होंने निर्माण करके दिखाई। आप विश्वास नहीं कर पाएंगे कि ये भाई किसी ने बांधा नहीं है, ये कुरेद कर तराश करके ये पूरा बनाया गया। It is sculpted from one single rock without making a single mistake. 3 million rock has been chipped away while making this temple. 3 million cubic feet बोले तो 25,000 ट्रक, इतना पत्थर मानवीय हाथों से निकाल दिया है, मगर एक भी गलती एक भी कलाकार ने कहीं नहीं की। और ऐसे शिल्प इसमें बैठाए गए, यानी एक आधा शिल्प एक जगह रहता है तो उसको मास्टरपीस कहते हैं। This is the largest gallery of masterpieces in the world. केवल यह मंदिर दिखाने में लोगों को ले जाता हूँ तो 6 घंटे मुझे केवल यह एक वास्तु दिखाने में लग जाती है, लोग थक जाते हैं, इसलिए मैं रुकता हूँ, क्योंकि कितना सुनेंगे ना एक दिन में बेचारे, नहीं तो इसमें रुक ही नहीं सकते, क्या नहीं किया है इसमें। और ऐसा विलक्षण रूप उन्होंने साकार किया। 1960 तक ये सारा एक मिट्टी के ढेर में फंसा हुआ था। अरे क्या है भैया, नीचे कुछ दिख रहा है, क्योंकि इतना ही ऊपर का हिस्सा दिख रहा था, बाकी सब ये कीचड़ से भरा था। जरा खोदो तो खोदते गए। 1986 में ये काम पूरा हुआ। दिखा तो 250 फुट की लंबाई, 80-85 फुट की चौड़ाई और 7 माले ज़मीन के नीचे बना हुआ है। ये क्यों किया? अरे ये तो बावड़ी है पानी के लिए। भाई 7 माले नीचे से पानी कोई महिला मेरे लिए लेके आए रोज, चाहे कावड़ पे लाए नहीं तो बाल्टी में लाए। अरे असंभव है। इसका मतलब इसका मतलब कुछ और था। यह एक विष्णु मंदिर है, ये मेरे थीसिस में पहली बार अभी मैंने प्रस्तावित किया है। लोग इसी पर आशंका ले रहे थे कि ये मंदिर होगा, ऐसे कुछ विदेशी लोगों ने कहा था। भारत के कोई भी आर्कियोलॉजिस्ट को मानने को तैयार नहीं है। मगर अभी मैं कंक्लूसिवली कह सकता हूँ क्योंकि इसका जो विष्णु है, मूर्ति जो है आज समय नहीं, वो उत्तर दक्षिण है और आँख खुली है। अगर उत्तर दक्षिण और आँख खुली तो वो गर्भगृह है, क्योंकि दक्षिण भारत में वो परंपरा थी। उत्तर भारत के इसके जैसा और एक मंदिर गुजरात में था, मगर वो टूट चुका है। वाळंग नाम के गांव में था, मैं वहाँ गया था, मगर अभी वहाँ पे कुछ भी नहीं है। मगर अब ये तीन प्रकार हमने देखे कि भाई पत्थर के पत्थर ऊपर चढ़ा के बांधे, फिर आपने गड्ढा खोद के बनाया और जो दीवार उसको तराश दिया। इन तीनों के मिश्रण से जो मंदिर बनाया गया उसका नाम यह अंकोर वाट का मंदिर है। आपको आश्चर्य होगा कि ये जो बाहर का खंदक दिख रहा, यह भी मानवीय हाथों से बनाया है। ये जो दीवार आपको दिख रही है, ये इसके मंदिर के पूरे चारों ओर से जाती है। इसके अंदर जो क्षेत्र है उसमें 200 फुटबॉल के मैदान समाये जाते हैं। इतना बड़ा क्षेत्र है और ये दीवार की लंबाई मिलीमीटर में एक्यूरेट है। उसका कुछ गणित है, क्योंकि ये विष्णु हमारे काल अवकाश के देवता थे। हस्त यानी क्यूबिट, ये हाथ का यहाँ से यहाँ तक नापते थे उस राजा का और वो गिनते थे, और इसलिए ये क्यूबिट 432 क्यों? तो चार लाख बत्तीस हज़ार वर्ष का हमारा एक युग होता है। तो आप जब अवकाश में चरण रखते हो तब आप काल में पीछे जाते हो। विष्णु काल और अवकाश की देवता है, और इसलिए स्पेस टाइम रिलीजन, और इसलिए आप कलयुग के कीचड़ से पीछे जाते हो, आप जाते हो फिर द्वापर युग में, त्रेता युग में, और भगवान और मंदिर तो सत्य युग में ही रहेंगे। ये भी पुराण में कहा, जो पुराण में कहा गया उसका ऐसा विलक्षण प्रात्यक्षिक, इस मंदिर को नींव नहीं है। भारत के मंदिर एक दूसरे पत्थरों में पत्थर अटका के बनाए जाते थे, उसको प्लग सॉकेट अरेंजमेंट थी। ये मंदिर के सारे पत्थर एक दूसरे पे केवल रखे गए हैं। इसके अंदर के हिस्से में जो आपको ये सैंडस्टोन दिख रहा, वहाँ पे सैंडस्टोन है ही नहीं उस देश में, बहुत कम है। तो अंदर पूरा उन्होंने लैटराइट स्टोन भरा हुआ है और उसके ऊपर सैंडस्टोन चढ़ा है। बहुत क्लिष्ट इसका ये है। आप देखेंगे ये उसका थर्ड इंक्लोजर है, ये सेकंड इंक्लोजर है और ये थर्ड, ये फर्स्ट इंक्लोजर है, इसके ऊपर ये मंदिर है। अब ये जो इंक्लोजर आपको दिख रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये 300 फुट की लंबाई है। इसके अंदर जो दीवार है उसके ऊपर एक ही शिल्प है, आज वो दिखाने को समय नहीं। तीन दस फुट ऊंचा, 300 फुट लंबाई का एक ही शिल्प है। दीवार पहले बनाई गई, बाद में शिल्प बनाया गया। It is artificial Ellora. बहुत। और एक शिल्प है केवल महाभारत का युद्ध, एक में का है केवल लंका का युद्ध, और ऐसे आठ उनके वो उसमें शिल्पपट है। इसको, इसके ऊपर 10-12 फीट ये चढ़ गया है। इसके अंदर पूरा वो जाम्बा यानी लेटराइट स्टोन उन्होंने भरा है। देखो ये बाहर का सिरा है, अब अंदर चले गए, उसके ऊपर यानी ये जो बीच का हिस्सा दिख रहा इसमें पूरा वो लेटराइट स्टोन भरा हुआ है। वो 30 फुट नीचे गया था। और बाहर का जो खंदक आपने देखा उसकी डेप्थ और इसकी डेप्थ को मैच किया था, क्योंकि वो पानी नीचे आए और ये जो पत्थर डाले गए नींव में, उनके नीचे रेत और छोटे पत्थर डाले गए। रेत सतत ओली रहती है, गीली रहती है और इसलिए वो दबता नहीं है। वेट सैंड इज इनकॉम्प्रेसिबल और इसलिए उसको सहारा मिल गया, नहीं तो इस देश में काला पत्थर है ही नहीं, तो नींव ढूंढने के कैसा। और इसलिए उन्होंने यह उसके ऊपर काम किया, फिर इसको ऊपर चढ़ाया पंद्रह बीस फुट, आप अंदर चले गए, देखो ये लैटराइट स्टोन आपको दिखेगा। इसके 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 आपको दिखेगा कि ये लैटराइट स्टोन यहाँ पे दिख रहा कहीं कहीं से, और इसके ऊपर अभी ये मंदिर चढ़ गया है। सारा मंदिर इतना है, बहुत आश्चर्यकारक हमें, यानी उसके ऊपर बोलने को अभी समय कम है। हमारा विषय ये कि भाई हम इसको कल्चरली कॉन्जर्व कैसा करेंगे। दो बातें हैं कि एक हमारा कॉन्जर्वेशन का culture बने, हम जाके अपने नाम ना लिखे। ये जो मंदिर बनाए गए इसमें क्या किसी का नाम हमको ज्ञात नहीं। वो एलोरा का भी जो मंदिर जिसने बनाया, ऐसा उसके ऊपर एक कॉपर प्लेट मिला है, उसमें लिखा है कि ऐसे करता भी स्वयं विस्वयं आप शिल्पी, क्या नाम था उसका पता नहीं, और उसने झट से बोल दिया एतत् स्वयं शिवधाम न कृत्रिमेश्वरी। उसने बोला अरे मैंने तो ये किया ही नहीं, मंदिर था ही यहाँ पे, जो पत्थर मंदिर नहीं था वो मैंने निकाल के बाहर डाल दिया है, और ये कह के वो चला गया। आज तक हम उस महापुरुष का नाम तक नहीं जानते। वही स्थिति खजुराहो के शिल्पियों की है, किसी का नाम नहीं मालूम उनको। अगर हम जाते हैं, यानी हमारे एक बंधु बड़े अच्छे चित्रकार है वासुदेव कामत करके मुंबई के, उन्होंने कहा मुझे कि वो जा रहे थे चार मीनार देखने, उनका एक मुसलमान दोस्त था, उसके घर गए थे, और जब भोजन हुआ तो बोले चलो अब चार मीनार देख के आएंगे। तो झट से उनकी पत्नी बोली अरे आप किला के साथ में नहीं जाएंगे? बोली मैं समझा नहीं, आपका नाम लिखो ना वहाँ पे जाके, आप जाके आए तो। फिर वासु जी जब गए तो देखा तो सब किला कहते अपना अपना नाम लिखने का काम कर रहे थे, हजारों नाम वो चार मीनार पे है। चार मीनार जाने यानी घर से किला लेके निकलना, क्या भयंकर कल्पना है। वासु जी बोले मेरे आंख में आंसू आ गए जब मैंने वो नाम देखे तो, क्या कलाकार ने क्या काम किया, ये लोग क्या कर रहे हैं। और यह काम हम लोग गलती से कर देते, अपना या अपनी सहेली होगी तो उसका नाम लिखने का, फिर वो हार्ट निकालने का क्या क्या करते, क्या चलता है, क्योंकि उसे पता ही नहीं कि ये मेरा है, ये हमारा, ये बांधने वाले लोग मेरे पूर्वज थे, ये हमारे लोग थे जिन्होंने ये किया है, और हमारी सारी परंपरा है हमको ज्ञात हो, इसलिए उन्होंने यहाँ पे लाके रखी है, उनके मनोरंजन के लिए नहीं बनाया उन्होंने। और इसलिए ये जो आता है कि हमारा जो प्राचीन विद्वत्ता थी, एंशिएंट विजडम, विशेष करके कॉस्मोलॉजी, इन मंदिरों में उन्होंने कैसी रखी। अब देखेंगे ये कंसेप्ट ऑफ स्पेस मैंने दिखाया, व्हाट इज़ द प्रूफ. तो आप देखेंगे कि इसके मुख पे यहाँ पे एक शिल्प बनाया गया है और वो बड़ा अनोखा शिल्प है, उसको कहते हैं लिंगिन शिव। शिवजी ने अपना शिवलिंग दो हाथ से उठाया है, पार्वती जी आके उनके गोद में बैठ गई है। This is energy at rest, उसको इनर्शिया कहते हैं।
स्थूल आकाश, अब किसी भी सॉलिड मैटर में एनर्जी एट रेस्ट, जब एनर्जी लिबरेट होती है तो वो निकल जाती है, और इसलिए ये एनर्जी एट रेस्ट है। कि भाई ये तो हम समझ गए, मगर ये सारा मंदिर है, शिल्प में है, आर्किटेक्चर में कैसा है तो देखो नीचे हाथियों की एक कतार बनी है, हाथियों के पाँव लगे जमीन की, इसका मतलब there is a beginning point, वो हिल नहीं रहे, they are on a solid platform, उनके खांधे पे उन्होंने मंदिर को झेला है। मगर हमको मालूम है ये मंदिर जो है वो एक्सपेंडिंग है, वो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स है, इसलिए आप देखेंगे ये उड़ने वाले गंधर्व उन्होंने पहले से प्लान करके रखे थे, नहीं तो ये दीवार के बाहर ना हो सकते, ये अंदर चले जाते। और ये उड़ रहे हैं, नाच रहे हैं, तैर रहे नहीं, तो ये उड़ रहे हैं। और ये उड़ने वाले गंधर्व, नीचे हाथियों की कतार, उड़ने वाले गंधर्व, इसका ये जो छता, छ, उसका छत है वो एवर एक्सपेंडिंग यूनिवर्स को रिप्रेजेंट करता है। कंसेप्ट ऑफ स्पेस उन्होंने इतनी अच्छी तरह से उसने दिखाया। अभी ये हो गया स्थूल आकाश, फिर उसका सूक्ष्म रूप भी आता है, उसके लिए हमको जाना पड़ता है खजुराहो। खजुराहो का जो शिव मंदिर है, उन्होंने उसमें आप देखेंगे कि इस जगह को देवकोष्ठ कहते हैं, और देवकोष्ठ में जो प्रिसाइडिंग डाइटी जो रहती है, अधिष्ठात्री देवता उस मंदिर की जो रहती है, उसी के कुछ रूप बाहर रखे रहते हैं, और इसलिए इसमें हम देखते हैं उसमें मातृकाएं हैं, जिसको सप्त मातृका कहते हैं। One energy and seven forms of energy. Even today the scientific world knows only seven forms of energy, inclusive of the atomic energy. इसलिए सात प्रकार की शक्तियां ब्रह्मांड में रहती है, और इसलिए शिवलिंगम गर्भगृह में है और बाहर से एनर्जी घूम रही है। मैटर एंड एनर्जी का जो कोई यूनियन है इतना बढ़िया है, और उसका जो अति सूक्ष्म, उसकी जो काम शिल्प है उस पर बोलने को आज समय नहीं है, मगर conversion of matter to energy हम देखते हैं, लकड़ी जलाओ तो दिखता है कि मैटर टू एनर्जी कन्वर्ट हो रहा है, एनर्जी से मैटर बन रहा है, आप दिखाओ कहाँ होता है। और फिर ये मैटर बनने वाली एनर्जी रहती कहाँ है? वो पूरे ब्रह्मांड में रहती है। अचानक आके वो उसका एक कण बनता है पहले, और फिर वो कण के अनेक कण बनते हैं। और इसलिए जब पति पत्नी का जब मिलन होता है, तब उस समय जब वो एक का फर्टिलाइजेशन होता है, तब वो एनर्जी का मैटर में कन्वर्जन होता है। उस क्षण एक सेल बनता है पहले, फिर दो सेल और नौ महीने के बाद फिर हम बच्चा जन्म लेता है। वो जो सेल पहले दिन बनता है उसी दिन तय हो जाता है कि वो बच्चा दिखेगा कैसा, बोलेगा कैसा, खाएगा क्या, उसकी आंख कैसी रहेंगी और वो मरेगा कब, ये सारा उसी दिन तय हो जाता है। और इसलिए conversion of energy to matter ये केवल हमारी अनुभूति में आ सकता है, ये हम किसको पढ़ा नहीं सकते कक्षाओं में, वो पति पत्नी के ही वो प्रेम की अनुभूति में आता है, इसलिए उन शिल्पों का शिल्पांकन वहाँ किया गया है। हम किस नज़र से देखते हैं वो बात तो वो और भी अलग है। और परम आकाश, फिर ब्रह्मांड का सारा रूप कैसा रहेगा, इसलिए उन्होंने कहा यह व्यवस्था करके दिखाई कि यह इतना बड़ा मंदिर बनाया, इसके ऊपर दूसरा गर्भगृह बनाया, इस गर्भगृह के अंदर चले जाओ तो अंदर का जो गर्भगृह है उसको प्रदक्षिणा पथ है, और उसके अंदर वो फिर वो तीस फुट का बड़ा गर्भगृह है और वो पूरा के पूरा खोखला है।
पूरा के पूरा सेक्शन खोखला है। और जब वो खोखला सेक्शन में देखा, हम पर, परमिशन लेके गए थे, मेरे मन में आशंका है कि भाई अवकाश का जो चिन्ह है, what is the rudiment of space, that is sound. आज अवकाश हम क्यों समझते हैं? क्योंकि साउंड हमको आता है। हमारे साथ जो डॉक्टर थे, हमारे दोस्त, वो गायक थे। हमने कहा भैया ये यहाँ पे अंदर से ईंटें दिखी हमको। हमने बोला ये ईंट क्यों लगाई होंगी, कुछ तो ये गड़बड़ है। हमने बोला भैया आप जरा सा लगाओ, तो जैसा उन्होंने सा स्वर लगाया वैसा वो पूरी की पूरी कॉलम गूंज उठी। नो रेजोनेंस, यानी नो एको, रेजोनेंस। फिर पंचम लगाया, और जब ऊपर का षड्ज जब लगाया तो गाइड मेरे साहब, साहब ये क्या हो रहा है, बोला। उसके कान में जो आवाज़ गूंजने लगी और वो उन्होंने गाना बंद किया तो बाद में भी पाँच छः सेकंड वो गूंज चलती रही ना, क्योंकि आपको समझेगा कैसे कि अवकाश का रूप है। उतना ही नहीं तो अंदर का प्रदक्षिणा पथ है, उसके बाहर उन्होंने जो शिल्प बनाए, यह इसको करण कहते हैं भरतनाट्यम में। 108 करण जो है 108 ही है, और ये सारे के सारे 108 उन्होंने ऐसे कोने वहाँ पे बनाए, उसमें से 27 को खाली रखा है, केवल 81 पूरे कर दिए। क्यों? 27 नक्षत्रों में हमारा ब्रह्मांड है माना जाता, और भी ब्रह्मांड है और हमने व्याप्त नहीं किया है, और इसलिए व्याप्त और अव्याप्त ब्रह्मांड, लोग कहते हैं it is half finished, it is not half finished. जिसने इतना मंदिर पूरा बनाया वो क्या उतना हाफ फिनिश छोड़ देगा? तो उसका मतलब ये है कि it was intentionally kept vacant. व्याप्त ब्रह्मांड अव्याप्त, जितना भगवान नटराज ने नर्तन कर करके ब्रह्मांड व्याप्त किया है उतना तो ब्रह्मांड आज है, पर वो जैसे जैसे नाचे वो ब्रह्मांड एक्सपेंड होते जाता है। जिस स्टेज पे नाच रहे, जो आकाश की जो खोखलापन जो है उसका दर्शक उन्होंने इसमें करके रखा है। पूरे कॉस्मोलॉजी के प्रिंसिपल्स उन्होंने एक साथ उसमें बिठाए, और इसलिए यह सारा देखने के लिए इसमें रहता है। मगर हमारी आज की परंपरा के साथ इसका कुछ रिश्ता है क्या भैया? अगर हमसे उसका रिश्ता नहीं आया ना तो हम उसको मानते नहीं हैं। हमारा मनुष्य का स्वभाव रहता है, और इसलिए हम जब यहाँ पे जाते हैं तो हमें भी कुछ देखना चाहिए। और इसलिए फिलोसफी इसमें कैसी आ गई, तो यह उन्होंने कह दिया कि भैया अर्जुन, ये जो अपना शरीर है इसमें इतनी सारी बातें आती हैं, इच्छा द्वेष सुख दुख ये सब अहंकार सब पैदाइशी आ जाता है, मगर ये क्षेत्र कैसा है? सविकारम, ये विकारों से युक्त है। शंकराचार्य जी ने उसमें और एक कमाल कर दी, पांच प्राणियों के नाम लिए इसमें उन्होंने। मातंग बोले हाथी, पतंग बोले तो ये अपना पतंगा, मीन यानी मछली, भृंग। अब ये क्या है? हाथी के सामने एक अब खोखली हाथ यानी भूसा भरी हाथी रख दो, वो हाथी दौड़ पड़ता है, क्योंकि वो हाथी जब मद पे रहता वो सोच नहीं सकता, गिर पड़ता है गड्ढे में। हाथी को पकड़ने का बड़ा आसान रास्ता है, मद पे हाथी हो, सामने खोखली में भूसा भरा हुई हाथी रख दो, वो भाग के फंस जाता है। ये हिरन जो है, कुरंग यानी हिरन, वेणु का नाद करो वो नाद से आ जाता, जाले में फंस जाता है। ये पतंग वो तो वो वो क्षमा के प्यार में लग के वो परवाना बेचारा अपनी जान दे देता है।
ये भृंग जो बाम्बू जैसा कठोर लकड़ी भी जो कुरेद लेता है, वो मगर वो कमल की पंखड़ी के अंदर चला गया तो वो बस वो उसको गंध चाहिए, वो मौत के मुंह में चला जाता है। यानी एक एक प्राणी को केवल एक विकार है तो वो बेचारा प्राणी उसके लिए अपनी जान दे सकता है। और इसलिए मनुष्यों को जो विकार कैसे दिखते हैं, शब्द विकार हमको पढ़ाया गया कि भाई अच्छा कुछ काम करो, पर नहीं, हम क्या करेंगे, जाके देखो दीवारों पे क्या क्या लिखा रहता है। विशेषतः ये स्टूडेंट या जेंट्स के बाथरूम में जाके देखो क्या क्या लिखते हैं साहित्य। अरे आपको किस लिए पढ़ाई सिखाई गई कि भगवान का नाम लो कुछ रोज नहीं। अब ये क्या लिख रही है, ये प्रेम पत्र लिख रही है। आप में से किसी ने लिखा है क्या? नहीं, बहुत कठिन होता है। पहले दो शब्द क्या लिखे, इसमें दो घंटे निकल जाते हैं। और एक बार वो दो, क्योंकि सिर्फ प्रिय लिखा तो गुस्सा हो जाएंगी, प्रिय प्राणेश्वरी लिखा तो क्यों, वो आपको इतना ही आता था क्या और कुछ नहीं क्या, मैं क्या आपकी सिर्फ प्राणेश्वरी हूँ क्या, कुछ और नहीं क्या, फिर हृदय मंजरी लिखूँ क्या, क्या लिखूँ, फिर तय करके लिख जाओ। उसके बाद अगर हमने लिखना शुरू कर दिया तो चार फुल्स के पेपर अगले पंद्रह मिनट में कैसे भर गए वो आपको पता नहीं चलेगा। आजकल ये टेक्सटिंग से ना वो कुछ आता नहीं है। आप मुझे पूछ रहे कि मुझे कैसा मालूम है ये, मेरे सारे पत्र मेरे पत्नी ने एक दिन मेरी बेटी को दिखाई है, देख ये तेरे पिताजी क्या क्या लिखते थे, उसने प्यार से सब पढ़े। बोली, फिर बोली मेरे पिताजी कितने रसिक है ना माँ। <laughs> चलो बेटी ने मुझे कुछ तो दुआई दी। अपने ही रूप में वो मग्न है। अरे किसी और के प्रेम में जाके मैं बेहोश हूँ वो तो बात अलग से, अपना ही शरीर, अपना ही सौंदर्य, अपनी ही सुंदरता को देखते देखते वो बेचारी बेहोश हो गई। और रूप विकार है। यह शिल्प खजुराहो के मंदिर में है। इतने शराब के कुंभ खत्म करने के बाद भी पूरी नशा चढ़ी हुई, फिर भी वो आखिरी बूंद के लिए लड़ रहे हैं। भैया अगर आपको यह विकार है, भोजन तो करो आप, मगर नहीं, भोजन के पहले मुझे और भी कुछ लगता है, तो भैया ये बाहर है मंदिर के बाहर, तो ऐसा कर भैया तू यहीं से बाहर निकल जा, भगवान तो तुझे मिलने वाले नहीं। मगर मंदिर के ऊपर ये शिल्प लगाने वाले जो धैर्यशाली कलाकार थे वो हमारे पूर्वज हैं। मैं बड़े गर्व से ये कहता हूँ, कोई हिम्मत है किसी और के मंदिर में जाके ऐसा कोई जाके दिखाए? अरे यह विकार है, हम उनको दूर रख रहे, भाषण दे के नहीं जाता, मगर वो अंदर से व्यक्ति समझ लेगा। देखो इत्र की उसने ये कुप्पी खोली है और उसका बड़ी सांस ले रही। 400 अरब डॉलर्स का ये धंधा है। और मैं कहता हूँ लोगों ये सेंट लगाते क्यों है, बहुत दिखाते ऐड देखता हूँ, वो उसने सेंट लगाया तो सास भी उसके ऊपर फिदा हो जाती है। <laughs> मुझे मीनाक्षी को, अरे लगाया किसने लिए था इसने, मेरा उनके ऊपर आक्षेप नहीं है, मगर मैं कहता हूँ भाई आदमी रोज नहाए, उसको सेंट की ज़रूरत क्या है? मगर नहीं, विकार कैसा है देखो। और सबसे गंभीर है वो स्पर्श विकार। हजार भाषण दो ऋषि मुनि नहीं बच सके उसमें से।
ना देव बच सके, ना इंद्र बच सके, उसके शिकार सब होते हैं। और इसलिए वो जो बिच्छू है वो नकली बिच्छू है, कृत्रिम है। आपने वो बिछुआ करे गाना सुना है क्या कभी? बिछुआ ने डंक मारा, वो बिछुआ है। अरे कपड़े के ऊपर तो बिछुआ है तो आप बिच्छू को हटाओगे ना, कपड़े क्यों हटाएंगे आप? मगर वो दाह ऐसा होता है कामज्वर कि पूरे बदन में बिच्छू ने आपको कहीं भी काट लिया तो पूरा बदन जलता है। और इसलिए उसका जो ज्वर है कि पूरा बदन जलता है, कपड़े भी नहीं चाहिए, वो कपड़े निकाल के फेंक रही। यह शिल्प आपको सारे मंदिरों में दिखेगा। और इसके ऊपर संतों, संत भी कहते कि भाई हम भी इसमें से निकल नहीं पाते, साधारण व्यक्ति की तो बात छोड़ो। और इसलिए विकारों के ऊपर आप कैसा करोगे, पूरी हमारी एक फिलोसॉफी उन्होंने ला करके उसमें रख दी। और बात ऐसी है, हमने वो श्लोक जब भी देखा कि एक एक विकार से एक प्राणी ग्रस्त है तो उसकी मौत हो जाती, और मनुष्य ऐसा एकमात्र प्राणी है जिसको इसमें से ये सारे विकार एक साथ हो सकते। कितना सतर्क उसने रहना चाहिए। एक से वो प्राणी मर जाता, हमको तो पांचों लग सकते हैं हमारे पीछे, पर क्या वो देखेंगे हम, मगर मानेंगे नहीं ना, तो वो चलते रहता। मगर हमें अभी देना क्या है लोगों को, हमारे आगे की जो पीढ़ी हमारे साथ आने वाली है उनको हम क्या देंगे? जिन्होंने ये हमारे लिए बना के रखा एक हज़ार साल पहले, उनको पता नहीं था कि हम ऐसे आएंगे, साइंस एज में आएंगे, ये करेंगे, कुछ करेंगे। जो कोई भी आएगा, मानवीय मूल्यों की जो प्रतिष्ठापना है वो किसी भी समय नहीं बदलेगी। आप चाहे स्पेस एज में जाओ, चाहे मंगल पे जाओ, कहीं कुछ जाओ, घर में आके बीवी को डरना ही पड़ता है। वो मैं वहाँ पे कुछ भी करूँ, वो इंद्र की पत्नी बोलती है, यानी इंद्र की वो अहल्या नाम की कोई और पत्नी थी, वो अहले जारा उसको कहते थे, और उसकी जो पत्नी थी वो कहती हम उग्राहा, घर में आया ना तो ये बाहर वो रणांगण में जा कर के युद्ध जीत करके आता है, सेनापति है सबका, पर घर में जब आता है तो भीगी बिल्ली तरह मेरे सामने घूमता है। क्या पत्नी होंगी उसकी? I am more curious to know about Indra wife rather Indra की क्या होंगी भैया ये, कि इंद्र भी जिसको डरता था। और इसलिए ये जो सारा है कि वो परंपरा है, वो निष्ठा है, गुरु के प्रति अपना निष्ठा, माँ बाप के प्रति की निष्ठा, ये बदली, बदल ही नहीं सकती। आप किसी भी काल में जाओ, माँ बाप ने आपके लिए जो कुछ किया है उसको क्या हम भूल सकते हैं? अनदेखा करके आप चले जाओ, भाग जाओ घर से सोलहवें साल में, आपके लिए ठीक है। ना पहचानो माँ को, ना पहचानो बाप को, आपके लिए ठीक है। हमारे देश में हो नहीं सकता। अरे गुरु के बारे में तो क्या क्या लिखा है हमारे यहाँ पे, तो आप सब जानते ही है। क्या अंतिम सांस तक आपके जो आपका जो गुरु है उसके चरण आपको छूने ही पड़ेंगे। ये नृत्य की परंपरा मुझे बहुत अच्छी लगती है। गुरु सामने आ गई, वो बिल्कुल सर ज़मीन पर लगा के उसके पाँव पे सर रखेंगे। कितना भी व्यक्ति की उम्र हो, गुरु सामने आ गया तो सर लगा कर ही जाएंगे। यह श्रद्धा उस व्यक्ति की साधना की है, उस व्यक्ति की नहीं है।
बरसों से जिन्हें साधना के लिए अपना जीवन समर्पित किया है वो गुरु है, जिन्होंने हमको सिखाया चलना। और इसलिए उसका जो महत्व है, और ये हमको छोड़ के जाना है, हम कैसा छोड़ेंगे। अब हमने ऐसा एक गंभीर भाषण दिया तो बोलेंगे वही क्या है, किसको पकड़ के लाया आपने। और इसलिए ज़रा उसको एक लाइटर वेन में कहते हैं, हम ज़रा देखेंगे। हमने कहा fusion of matter and energy. अरे भैया इंदुरकर जी तो बड़े साइंटिफिक आदमी हैं। और हमने कहा शिव पार्वती विवाह, अरे ये तो बिल्कुल एंशिएंट टाइम के, ये दोनों वाक्य का अर्थ एक ही है, fusion of matter and energy. मगर हमने कथा बनाई कि भाई शिव जी की शादी करनी थी, फिर उन्होंने ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा तोड़ी अपनी और आए क्योंकि तारकासुर को मारना था और इनका पुत्र देवसेना का सेनापति बनेगा। अब इसमें देखे कि पार्वती ने शिव जी का हाथ पकड़ लिया। अरे बाप रे, कितनी भारी गलती हो गई नहीं क्या? क्या मेरी बहनें कहेंगी इंदुरकर जी को पता नहीं था इस देश में स्त्री मुक्ति का जो आंदोलन था वो कब से आ चुका था। ऐसा कुछ नहीं हुआ था। पाणी ग्रहण हो रहा और पत्नी ने हाथ पकड़ा है। आप देखेंगे कि उसके एक पाँव में उसने कंकड़ पहना, एक में पहना ही नहीं है। वो सज धज रही थी तभी आके उसे सहेली ने बोल दिया, अरे वो आ गए ना मंडप में, तू क्या कर रही है? और पार्वती जी को मालूम था कि वो महायोगी शिव ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा तोड़कर आ रहा है, कहीं उसको प्रतिज्ञा का स्मरण आ गया तो वो यहीं से भाग जाएगा, इसलिए वो दौड़ती चली गई। उसने पक-, अब नहीं जाने दूंगी, झट से जाके उसका हाथ पकड़ लिया। कैसा धैर्य, कितना धार्ष्ट्य उसने किया होगा। आज की भी शादी में कोई ऐसा हाथ पाँव नहीं पकड़ सकता। अब देखो कल्पना करो, बहुत कठिन रहता। शिव जी ने उसके कंधे पे हाथ रख दिया। अरे मैंने तो ब्रह्मा जी को वचन दिया, ब्रह्मा जी स्वयं प्रवृत्ति कर रहे और तेरे मन में ऐसे कैसे आ गया कि मैं भाग जाऊंगा। अब पूरे मंडप में होने वाले पति का पहला स्पर्श उसको हो गया। उसकी भावनाएं कैसी उद्दीपित हुई होंगी, कैसी शर्म से वो लाली लाल हो गई होंगी कि क्या हो गया ये। तो आप देखो वो आपके बाएं पाँव के अंगूठे से दाहिना पाँव कुरेद रही है, उसके घुटने भी झुके हुए, नीचे झुक गई है। इसका फोटो निकालने के लिए उसके ऊपर हमको रिफ्लेक्टर डालना पड़ता है क्योंकि वो इतना कम प्रकाश उसके मुख पे जाता है। उन्होंने ऐसी योजना की है, उसके गाँव थोड़े, गाल थोड़े से सूज गए दिखाए। उस काले पत्थर में उसके मुख पे आई हुई जो लालिमा है, जिसको ब्लश कहते हैं अंग्रेजी भाषा में, मुझे क्षमा कीजिए बहनों, किसी जीवित महिला के मुख पे मैंने नहीं देखा। इतना अप्रतिम शिल्प है। हमारे गुरु इस विषय के डॉक्टर देगलूरकर जी कहते हैं कि जिनकी शादी हो गई और ये शिल्प देखते हैं तो उनको मानो पुनः प्रत्यय का आनंद मिलता है। सब याद आता है कि ऐसी शादी हुई थी, उस दिन ऐसा आया था, मैंने हाथ पकड़ा था, लोग ऐसा ऐसा बोल रहे थे, वो सारा स्मरण हो जाता। और जिनकी शादी नहीं हुई उनके मन में क्या आता है, अगर यह इतना सुंदर क्षण, अगर यह इतना सुंदर क्षण होगा जीवन में तो भगवान महादेव मेरी कब होगी। यह एक मोह के लिए वो पुरुष शादी की गलती करके बैठता है। अनुभव से कह रहा हूँ। कलाकार ने क्या क्या दिखा रहा हूँ, मेरा अनुभव ऐसा मत सोचो। एक स-, सगर नाम का राजा था, उसने यज्ञ किया और अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा छोड़ दिया। इंद्र को ऐसा लगा कि भाई मेरा राज्य जाएगा क्या, इसलिए उसने घोड़े को उठाया और कपिल ऋषि के आश्रम में छुपा दिया। घोड़े को रोकना बोले तो युद्ध का आह्वान। ये सारे उसके पुत्र भाग रहे थे, सगर पुत्र सैकड़ों थे। उन्होंने जाके देखा कि कपिल ऋषि के आश्रम में घोड़ा रोका है, आश्रम जला दिया। ऋषि आए, देख रहे आश्रम जल रहा है। अभी उनको कहाँ कैसे आकांक्षा किसी सिंहासन की, किसकी, क्रुद्ध हो गए। उन्होंने इन सारे पुत्रों को एक क्षण में भस्म कर दिया, रक्षा के गिर के नीचे। अरे महाराज, इनको भी मुक्ति कैसे मिलेंगी, आपने तो इनको भड़ाक नहीं दे दिया। इनकी रक्षाएं गंगा में डाल दो, ये मुक्त हो जाएंगे। ऋषि चले गए, गंगा नदी तो थी नहीं भारत में। पांच पीढ़ियां उनकी रक्षा वैसी पड़ी रही। तब वो दिलीप पुत्र भगीरथ आया, ये तब कर रहा है इसमें उन्हें वो पहाड़ तोड़ा और वो गंगा ग्लेशियर को, गंगेटिक ग्लेशियर को फोड़ करके एक उसकी छोटी नहर निकाली। अगर सारी गंगा आ जाती तो पूरे देश को मुक्त कर देती, इतना बड़ा वो गैंजेटिक ग्लेशियर है। इसलिए भगवान शिव जी को कहा, भाई आपकी जटा में धारण करो, तो गंगा माता आई, जटा में धारण किया, वो बहने लगी। ये जन्नू नाम के राजा ने उसको रोक लिया, मेरे प्रदेश से नहीं जाना। फिर उसको मनाया गया कि भैया ऐसे ऐसे काम से आइए, उनको मुक्त कर रही है, अच्छे काम के लिए बह रही, तेरे प्रदेश से बहने दे। वो जाह्नवी हुई, वो बहने लगी, प्रवाह प्रशस्त हुआ। अभी इतना बनाया रहता चित्रांकन तो भी चल जाता, मगर अब देखो उसने कलाकार ने किया, ये पार्वती जी आई है। अभी किसी मूर्ख ने उसके मुँह, मुख पे हथौड़ा मार दिया तो उसके भाव गए, वो सटपट से आ गई। देखो अभी आपके घर में किसी ने आके बोल दिया, देखो भैया, यानी आपकी पत्नी को कहा, आज उन्होंने किसी को लिफ्ट दी है, ऑफिस से आते वक्त कोई स्कूटर पे बिठा के ला रहे किसी को। बोलने का ही वो नहीं, वो कह रहे थे कि ऑफिस वाली है, मगर देखा जरा कुछ गड़बड़ दिख रही। ये बोलने का अवसर कि वो भाई वो वाहन परिचित है, व्यक्ति परिचित है, वो नज़र कहाँ जाएंगी उसकी, उसकी ओर। देखा ये ऊपर देख रही, ये किसको लेके आई? बारह साल मैंने तप किया, तपश्चर्या की और आपको मैंने प्राप्त किया। ये सारे पुरुष ऐसे ही होते हैं। मैं घर में इतना मरमर के सब कर रही हूँ और इनका देखो कुछ दिख रहा है, हरियाली दिख गई, गए दौड़ते, और ये सब उसने बोलना शुरू कर दिया होगा। शिव जी समझ गए कि ये क्यों चिढ़ के आ रही। वो धीरे से उसको उसकी कोनी अपने ओर मुड़ के कह रहे, अरे भैया तेरे मन में ऐसा भाव आ गया, ये उचित नहीं है। आज गंगा जी प्रथम आ रही है, प्रथम बहेंगी, वनों में से बहेंगी, खाइयों से बहेंगी, देखो मार्ग प्रशस्त करेंगी। इतना ही नहीं, केवल ये सगर पुत्र नहीं तो जो जो मानव उसमें स्नान करेंगे सारों को पाप मुक्त करेंगी। ऐसी गंगा जी कहाँ से अवतरण हो रहा और तेरे मन में ऐसी इतनी छोटी भावना कैसे आ रही, वो समझा रहे। और ये देखो उनका हाथ झटक रही है, हिंदी में बोली होगी तो क्या कहा होगा उसने, हाथ मत लगाओ। ये अनुभवी पुरुष यहाँ पे बहुत है, मैं इसके ऊपर विवरण नहीं करता। अब हो गया ऐसे कि ये रावण एक दिन निकला, उसने अपना जो भाई था कुबेर उसका पराजय किया, उसका जो वाहन था आकाश में से निकलने वाला पुष्पक, उसको चुरा लिया और चुरा करके वो निकला। अब उसका राज्य था कुबेर का कहीं <coughs> इसके पास, अपने अफगानिस्तान के पास, वहाँ से निकला तो बीच में कैलाश पर्वत दिख गया। अब रावण तो शिव जी का भक्त, अरे बोला चलो कैलाश का शिव जी का दर्शन लेंगे। वो गया दर्शन लेने, इन दोनों द्वारपालों ने उसको रोक लिया। ए कहाँ निकला तू?
मुझे ऊपर जाने का, चल निकल। अपमानित हो गया। शिवजी के द्वारपालों को लांग कर जाए, ये तो उसकी हिम्मत नहीं, मगर पृथ्वी का स्वामी होकर के मुझे कोई रोक रहा, बोले आपको दिखाता हूँ मैं, जहाँ पे आप जाने को मुझे प्रतिबंध कर रहे हैं, उस जगह को उखाड़ करके लेकर के मैं लंका चला जाऊंगा। बीस हाथ का बल मुझे क्यों मजा करके दिया क्या? अंदर घुस गया पर्वत के, उसने पूरा पर्वत उखाड़ लिया और उठने वाला है अभी वो, जैसे उठने वाला था ऊपर शिवजी जान गए, अंतर्यामी थे कि ये बालक आ गया है, और औरों से तो औरों से, हमसे भी, अरे तू सोचना तो था कि किससे लड़ रहा है, यह वहाँ उनके मुख पे है देखो। और उन्होंने क्या किया, अपने दाहिने पाँव का अंगूठा दबाना शुरू कर दिया और सारे पर्वत का वजन उसके ऊपर आने लगा, एक एक हाथ उसका थकने लगा। अब रावण के सामने समस्या आ गई कि भाई जैसा उसका हाथ निकलेगा पूरे वजन के नीचे वो दब के मर जाएगा। उसके मुख रोने लगे, एक मुख का बंदर हो गया और वो यहाँ के एक मुख है उसको आक्रांत कर रहा। अरे भाई ये किसने कहा था तुमको उससे लड़ने का, पृथ्वी के स्वामी, अब मरो यहीं। तब इस रावण को स्मरण हुआ कि भगवान शंकर की स्तुति की तो वो हमको छोड़ देगा, प्रशंसा की तो छोड़ देगा। जटा कटा संभ्रमम ब्रह्म निलिम्प निर्झरी विलोलवी चवल्लरी विराजमान मूर्धनी दगत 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 ज्वललाट पावके किशोर चंद्रशेखरे रति प्रतिक्षण मम। ऐसे पंद्रह श्लोकों का उसने श्लोक बनाया। यह श्लोक का ब्राह्मी लिपि में लिखित रूप ईसा पूर्व तीसरी सदी का एक गुफा में मिला है। बहुत प्राचीन स्तोत्र है और रावण विरचित विरचित शिवतांडव स्तोत्र ही कहते हैं। अब शिवजी भी भोला साहब बस प्रशंसा कर दी, छोड़ दिया उसको, तलवार भी दे दी। अब हमारे सामने प्रश्न रहता है कि ये कलाकार को करना क्या था। उस कलाकार को दिखाना है कि ये जो प्रसंग हुआ इन दोनों की शादी के पश्चात हुआ। अभी एक युगल बैठा है स्त्री पुरुष, वो पति पत्नी है, ये कैसा दिखाया जाए। तो उसने क्या किया कि एक जगह दिखाई शिवजी और पार्वती बड़े प्यार से साथ में बैठे और रावण आ गया, अंदर से उखाड़ रहा है, उनकी बात वार्तालाप चल रहा है, यहाँ पे कुछ दिख नहीं रहा। फिर शिवजी ने पार्वती जी को पास खींच लिया, डर मत मैं हूँ, आलिंगन दे दिया। पास में बैठे आलिंगन दिया तो क्या पति पत्नी हो गए? नहीं बोला ये लक्षण पति पत्नी के नहीं है। ऐसे क्या व्यवच्छेदक लक्षण है कि वो पति पत्नी ही है। और इसलिए हमको देखना पड़ता है उसने क्या किया कि दोनों एक ही मंच पे बैठे हैं इस समय की जब दोनों के बीच में कड़ाके की लड़ाई हुई है, कड़ाके के झगड़े के बाद भी जिनको एक ही मंच पे बैठना पड़ता है उस दुर्भाग्य पूर्ण युगल को पति पत्नी हमारे यहाँ कहते हैं। वो सात फेरे मार के बैठ जाते, एक क्षण के लिए शादी कर ली और वो सात जन्म गले में पड़ गई। अब क्या करता बेचारा। और इसलिए ये चिढ़ के यहाँ बैठी, इधर मुख फटक बैठी थी, नहीं देखूंगी, क्योंकि उसको लगा सौतन लाई। और ये जो दासी थी वो उसकी समझा रही थी कि भाई आपके मन में ऐसा आ गया, उसने तो मानवों के कल्याण के लिए काम किया। फिर उसने कहा कि भाई सॉरी तो उसने बोलना चाहिए ना, ये तो तय है। नहीं आपको देखो रास्ते में मैं चल रहा हूँ और मुझे मेरा किसी को धक्का लग गया और मैंने क्षमा याचना कर ली, I must be a I am an honest person.
किसका धक्का लगा ये समझा नहीं, फिर भी मैंने सॉरी बोल दिया। तो I am gentleman, मगर मेरी गलती नहीं है ये मुझे मालूम है, फिर भी मैं सॉरी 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 तीन बार बोलता हूँ, I must be a husband. तो वो नियम है विश्व का। अब ये बोली मैंने, अब यहाँ पे रूठ के बैठी, यहाँ पे रूठ के बैठी थी। अब इस समय अगर तो रावण आ गया तो ये बार बार क्या उसको ऊपर भेजने वाले, उधर पति पत्नी लड़ रहे घर के अंदर, और ये आ गया मेहमान, तू क्या तेल लेके आया यहाँ पे उधर डालने के लिए, चल निकल। और इसलिए उन्होंने उसको हकाल दिया होगा। देखो कैसा समर्थन उसको लगता है। और इसमें झगड़ा हुआ, इसका प्रूफ क्या है? तो पार्वती डर गई है, इतने जोर से वो गई कि उन्होंने जाके उसका हाथ पकड़ लिया है। ये जो, और शिवजी ने चौथे हाथ से उसको संवारा है। हाथ पकड़ा, ये प्यार से पकड़ा नहीं है, उंगलियां फैल गई है। हमारा पाँव फिसलते तो हम यूँ पकड़ते to cover more surface area. अगर प्यार से किसका हाथ पकड़ लिया ना तो उंगलियां करीब आ जाती है। नहीं नहीं, बाद में जाके आप उसका ये कर लो, <laughs> यहाँ पे देख लेना, try to confirm it later. मगर वो डर गई है, झगड़ा हुआ, इसका आपके पास प्रूफ क्या है? देखो ये झुक के दौड़ रही है, ऐसे तेज़ी से दौड़ना उसने, अरे यहाँ पे भूकंप हो गया तो आप भी सब भाग जाओगे। Panic of earthquake is tremendous. और वो भाग रही, उसके बाल खुल गए, वस्त्र पीछे आ गया, डर के मारे दौड़ रही एक तेजी से। अब इतने तेजी से अब जब आप दौड़ते तो स्वाभाविक है आप सामने देखें, पर नहीं, अब तक इनका झगड़ा चल रहा है, वो अब तो मिटा के नहीं, वो देखने की कितनी उत्सुकता है उसको। देखो इतनी सीरियल हमारे क्यों चलती है टीवी में धारावाहिक, दूसरे के घर में क्या चल रहा है वो हम देख रहे हैं। अरे अपने पैर तो क्या चल रहा देखो, अगर नहीं, और सास ससुर है और सा, सास बहू है तो वो मानो छुरियाँ लेके ही खड़ी है, कैसा दृश्य है। मगर देखो उसकी उत्सुकता कैसी है। और ये सारा इतना काम किया वो कलाकार ने, वो किस लिए किया होगा कि एक पति पत्नी का झगड़ा, भगवान भी हमारे जैसे लड़ते थे। अब हम आते हैं ये कलाकार की सारी प्रतिभा, इतना बड़ा शिल्प है, ये सबसे बड़ा शिल्प है विश्व का। रावण के प्रसंग के ऊपर दूसरे अध्याय में जब अर्जुन ने पूछा कि भाई ये स्थित प्रज्ञ व्यक्ति के लक्षण क्या है भगवान, दुखेशु अनुद्विग्नमना सुखेशु विगत स्पृहा वीतराग भय क्रोधो। दुख से वो गिर नहीं पड़ता, सुख से वो नाचने नहीं लगता, अनुराग भय और क्रोध से जो मुक्त है, ऐसा व्यक्ति स्थिरमति। संकट आ गया तो कोई पत्थर फेंक रहे, कोई भाग रहा, कोई कुछ कर रहा, इन्होंने तो अपना पाँव जमीन पर रख दिया और विस्मय मुद्रा है। अरे भाई क्या हो गया आपको, मैं हूं ना यार, मैं स्वयं हूं ना। उनके पीछे खंबा दिखाया गया है, हिले नहीं, अविचल टटके खड़े हैं। जब हमारे ऊपर संकट आएगा, भूचाल जैसा संकट आता है, भुज में आता है, कहीं और आता है, ऐसा प्रसंग घर में हो जाता है कि भूचाल आ गया, सब हमारे परिवार में लगता है। उस समय हमने कैसा रहना चाहिए? संकट के सामने डट के खड़े रहना चाहिए। इतना बड़ा भगवत गीता का संदेश, भगवान की वाणी उसने एक इतने बड़े शिल्प से हमारे सामने लाई। क्या क्या कर सकते हैं शिल्प। और इसलिए अब ये जब हमको समझता है तो हमारा नाता उसके साथ है। दो बार, तीन बार, दस बार जब आप उस मंदिर में जाते हो, आपका उन्नयन होने लगता है। और एक दिन हम भी वैसी स्थित प्रज्ञा, स्थिर मति की ओर हम जाने लगते हैं। एक आखिरी आपको प्रसंग बोल के मैं मेरा कथन समाप्त करता हूँ।
मेरे साथ एक मिलिट्री के डॉक्टर ये एलोरा देखने आए थे, एनडीए में वो डॉक्टर थे, तब वो मिलिट्री में थे, और बोले वो जब देख रहे थे तब वो कुछ बोले नहीं, बाद में उन्होंने मुझे घर पे बुला लिया। मैंने कहा भाई डॉक्टर साहब आप बड़े शांत थे, आपने कुछ प्रतिक्रिया नहीं व्यक्त की। नहीं बोले मैं सोच रहा था, मैं ऐसी जगह में था एक बार कि नब्बे दिन मैं नहाया नहीं। Minus forty minus twenty temperature आपको पता है क्या है? हम लोग हमारी गद्दियों के ऊपर कैडबरी चॉकलेट रख देते थे और उसके ऊपर सोते थे। बदन की गर्मी से वो चॉकलेट पिघल जाता था तो हमको कुछ नींद आ सकती थी, नहीं तो उस माइनस फोर्टी में आप सो ही नहीं सकते। दिन में बीस एक मिनट पाकिस्तानियों को शेलिंग बंद हो जाता था, तब हम झट से बीच में रोटियां बना लेते थे, कुछ खा लेते थे। नब्बे दिन मैं नहा भी नहीं सका। जख्मी सैनिक आती थे, मेरी ट्रीटमेंट चल रही थी और जख्मी हो गया उसको भेजते थे, और किसी भी क्षण हमारे ऊपर बमबारी हो सकती है ज्ञात होकर भी मैं वहाँ पे डट के खड़ा था। रात को लेटता था, मन में आता था मेरे भाई, मेरे सगे सोरे दोस्त, भारत के लोग क्या करते होंगे अभी, आप अपने घर में लेटे होंगे, सोए होंगे। उनके शब्द में कहा आप अपने बीवियों को लेकर सोए होंगे, मैं यहाँ पे रक्षा कर रहा हूँ, ये यहाँ पे मजाक कर रहे, होटल में जा रहे, पिक्चर देख रहे, मैं मर रहा हूँ, ऐसा मेरे मन में आया। उदयन जी आपके साथ मैं जब ये देखने आया उस दिन मुझे ज्ञात हुआ कि मैं इन लोगों की रक्षा नहीं कर रहा था, मैं इन चीज़ों की रक्षा कर रहा था जो फिर से नहीं बन पाएगी। I was protecting this what is the most greatest gift given to us by our forefathers. इसकी रक्षा, ये हमारा heritage है। और heritage, heritage यानी क्या, ये इसकी रक्षा मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ये तो मर जाएंगे लोग, वैसे भी कभी ना कभी मरने वाले, आगे वाली पीढ़ियों के लिए भी ये शाश्वत रहे। गए हज़ार साल से होगा तो और हज़ार दो हज़ार साल वो वैसा ही रहे, वही संदेश हमारी महान संस्कृति का देते रहे, यह उसका एक उद्देश्य था। और इसलिए सारा कथन आपके सामने जो किया, भाई कुछ थोड़े किताबें पढ़ ली, कुछ मंदिर देख लिया, बहुत बड़ा विषय है, मगर ये आज अपने अवसर मुझे दिया। और इसके बारे में एक दो पंक्तियाँ हमारे श्याम कृष्ण जी ने जो कही वो कह के बात समाप्त करता हूँ। वे कहते हैं तलाशो तलफ में जो लज्जत मिली है दुआ मांगता हूँ। मैं यात्रा को निकल के पढ़ा तो यात्रा का आनंद ऐसे आने लगा, अब यात्रा को निकले तो गंतव्य तक पहुँचना चाहिए, पर वो कहते मैं भगवान के पास क्या मांगता हूँ, तलाशो तलफ में जो लज्जत मिली दुआ मांगता हूँ, दुआ मांगता हूँ कहीं मंजिल ना आए। धन्यवाद।